नमा अध्याए युधिष्ठिर आदिका भीष्म जी के पास जाना और भगवान श्रे कृष्ण की इस्तुति करते हुए भीष्म जी का प्राण त्याग करना सूत जी कहते हैं इस प्रकार राजा युधिष्ठिर प्रजा द्रोह से भैभीत हो गए फिर सब धर्मों का ज्यान प्राप्त करने की इच्छा से उन्होंने कुरुक्षेत्र की यात्रा की जहां भीष्म पितामा शर्शया पर पड़े हुए थे शोनक आदिरिशियो उस समय उन सब भाईयों ने स्वर्ण जटित रथों पर जिन में अच्छे अच्छे घोड़े जुते हुए थे सवार होकर अपने भाई युधिष्ठिर का अनुगमन किया उनके साथ व्यास धों में आदि प्राह्मन भी थे शोनक जी अर्जुन के साथ भगवान श्री कृष्ण भी रत पर चढ़कर चले उन सब भाईयों के साथ महाराज उधिष्ठिर की ऐसी शोभा हुई मानो यक्छों से घिरे हुए स्वयम कुवेर ही जा रहे हुँ पड़े हुए हैं उन लोगों ने उन्हें प्रणाम किया शोनक जी उसी समय भरतवन्शियों के गवरव रूप भीश्म पितामह को देखने के लिए सभी ब्रम्हर्शी देवर्शी और राजर्शी महा आये परवत नारद धौम्य भगवान व्यास ब्रिहदश्व भरद्वाज शिष्यों के साथ परशुरामजी वसिष्ठ इंद्रप्रमद तृत गृतस समद असित कक्षीवान गौतम अत्री विश्वामित्र सुदर्शन तथा और भी शुकदेव आदी सुद्ध हिर्दय महात्मा गण एवं शिष्यों के सहित कश्यप अंगिरापुत्र ब्रहस्पती आदी मुनिगण भी महा पधारे। भीश्म पितामह धर्म को और देशकाल के विभाग को कहां किस समय क्या करना चाहिए इस बात को जानते थे उन्होंने उन बड़ भागी रिशियों को सम्मिलित हुआ देखकर उनका यथा योग्य सत्कार किया। वे भगवान श्री कृष्ण का प्रभाव भी जानते थे अतह उन्होंने अपनी लीला से मनुष्य का वेश धारन करके महा बैठे हुए तथा जगदीश्वर के रूप में हिर्दय में विराजमान भगवान श्री कृष्ण की बाहर तथा भीतर दोनों जगह पूजा की। पांडव बड़े विनय और प्रेम के साथ भीश्म पितामह के पास बैठ गए। उन्हें देखकर भीश्म पितामह की आखें प्रेम के आशों से भर गई। उन्होंने उ आश्रित रहने पर भी इतने कष्ट के साथ जीना पड़ा जिसके तुम कडाप योग्य नहीं थे। अतिरथी पांडव की मृत्यु के समय तुम्हारी अवस्था बहुत छोटी थी। उन दिनों तुम लोगों के लिए कुंती रानी को और साथ साथ तुम्हें भी बार बार बहुत से कष्ट छेलने पड़े। जिस प्रकार बादल वायु के वश में रहते हैं वैसे ही लोकपालों के सहित सारा संसार काल भगवान के अधीन है। मैं समझता हूँ कि तुम लोगों के जीवन में ये जो अप्रिय घटनाएं घटित हुई हैं वे सब उन्हीं की लीला ह नहीं तो जहां साक्षात, धर्म पुत्र राजा युदिष्ठिर हों, गदाधारी भीन सेन और धनुर धारी अर्जुन रक्षा का काम कर रहे हों, गांडीव धनुशो और स्वयम श्रीकृष्ण सुहिरिद हों, भला महा भी विपत्ति की संभावना है। ये काल रूप श् इच्छा करके मोहित हो जाते हैं। इदिष्ठिर, संसार की ये सब घटनाएं इश्वर इच्छा क्या दीन हैं। उसी का अनुसरण करके तुम इस अनाथ प्रजा का पालन करो, क्योंकि अब तुम ही इसके स्वामी और इसे पालन करने में समर्थ हो। ये श्रीकृष्ण सा दुवंशियों में छिपकर लीला कर रहे हैं। इनका प्रभाव अत्यंत गूड एवं रहस्यमय है। युदिष्ठिर, उसे भगवान शंकर, देवर्शी नारद और स्वयम भगवान कपिल ही जानते हैं। जिन्हें तुम अपना ममेरा भाई, प्रियमित्र और सबसे ही तु मानते हो, तधा जिन्हें तुमने प्रेमवश अपना मंत्री, दूत और सारती तक बनाने में संकोच नहीं किया है, विश्वयम परमात्मा है। इन सरवात्मा, समदर्शी, अध्वितिय, अहंकार रहित और निश्पाप परमात्मा में उन उचे नीचे कारियों के का प्रकार की विशमता नहीं होती। युदिष्ठिर, इस प्रकार सरवत्र सम होने पर भी, देखो तो सही, वे अपने अनन्य प्रेमी भगतों पर कितनी कृपा करते हैं। यही कारण है कि ऐसे समय में, जबकि मैं अपने प्राणों का त्याग करने जा रहा हूं, इन भगवा प्रायन योगी पुरुष भक्ति भाव से इन में अपना मन लगा कर और वानी से इनके नाम का कीरतन करते हुए शरीर का त्याग करते हैं और कामनाओं से तथा कर्म के बंधन से छूट जाते हैं। वे ही देव देव भगवान अपने प्रसन्न हास्य और रक्त कमल के समान अ प्रतीक्षा करें जब तक मैं इस शरीर का त्याग न कर दूँ। सूत जी कहते हैं युधिष्टिर ने उनकी यह बात सुनकर शर्शया पर सोए हुए भीश्म पितामह से बहुत से रिशियों के सामने ही नाना प्रकार के धर्मों के संबंध में अनेकों रहस्य पूछे रूप से बतलाय हुए निवृत्ती और प्रवृत्ती रूप द्वीध धर्म, दान धर्म, राज धर्म, मोक्ष धर्म, स्त्री धर्म और भगवत धर्म इन सब का अलग-अलग संख्षेप और विस्तार से वरणन किया। शोनक जी, इनके साथ ही धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष इन चारों पुरुशार्थों का तथा इनकी प्राप्तिके साधनों का अनेकों उपाख्यान और इतिहास सुनाते हुए विभागशह वरणन किया। भीश्म पितामह इस प्रकार धर्म का प्रवचन कर ही रहे थे कि वह उत्तरायन का समया पहुचा, जिसे मृत्यु को अपने अधीन रखने वाले भगवत प्रायन योगी लोग चाहा करते हैं। उस समय हजारों रथियों के नेता भीश्म पितामह ने वाणी का सैयम करके मन को सब और से हटा कर अपने सामने इस्थित आधी पुरुष भगवान श्री कृष्ण में लगा दिया। भगवान श्री कृष्ण के सुन्दर चतुर्भुज विग्रह पर उस समय पीतामबर फहरा रहा था। भीश्म जी की आखें उसी पर एक टक लग गई। उनको शस्त्रों की चोट से जो पीड़ा हो रही थी वह तो भगवान के दर्शन मात्र से ही तुरंत दूर हो गई। तथा भगवान की विशुद्ध धारणा से उनके जो कुछ अशुब शेष थे वे सभी नश्ठ हो गए। अब शरीर छोड़ने के समय उन्होंने अपनी समस्त इंद्रियों के वृत्ति विलास को रोक दिया और बड़े प्रेम से भगवान के स्तुति की। आनंदमय सोरूप में इस्थित रहते हुए ही कभी विहार करने की लीला करने की इच्छा से प्रकृति को स्विकार कर लेते हैं जिससे यह श्रिष्टी परंपरा चलती है। मेरी निश्कपट प्रीदी हो। मुझे युद्ध के समय की उनकी वह विलक्षन छवी याद आती है। उनके मुख पर लहराते हुए गुंगराले बाल घोडों की टाप की धूल से मटमेले हो गए थे और पसीने की छोटी छोटी बूदें शोभायमान हो रही थी। मैं अपने तीखे बाणों से उनकी त्वचा को बींध रहा था। उन सुन्दर कवच मंडित भगवान श्री कृषन के प्रती मेरा शरीर, अंतह करण और आत्मा समर्पित हो जाए। अपने मित्र अरजुन की बात सुनकर जो तुरंत ही पंडव सेना और कवरव सेना के बीच में अपना रत ले आए और वहां स्थित होकर जिन्होंने अपनी द्रिष्टी से ही शत्रुपक्ष के सैनिकों की आयुचीन ली उन पार्थ सखा भगवान श्री कृष्ण में मेरी परम प्रीती हो अरजुन ने जब दूर से कौरवों की सेना के मुखिया हम लोगों को देखा तब पाप समझ कर वह अपने स्वजनों के वद से विमुख हो गया उस समय जिन्होंने गीता के रूप में आत्म विद्या का उपदेश करके उसके सामईक अज्यान का नाश कर द चोड़ूंगा उसे सत्य एवं उची करने के लिए उन्होंने अपनी शस्त्र ग्रहन न करने की प्रतिग्या तोड़ दी उस समय वे रत से नीचे कूद पड़े और सिंह जैसे हाथी को मारने के लिए उस पर टूट पड़ता है वैसे ही रत का पहिया लेकर मुझ पर जपट पड़े उस समय वे इतने वेग से दोड़े कि उनके कंधे का दुपट्टा गिर गया और प्रित्वी कापने लगी मुझ आतताई ने तीखे बान मार मार कर उनके शरीर का कवच तोड़ डाला था जिससे सारा शरीर लहू लुहान हो रहा था अर्जुन के रोकने पर भी वे बल पूर्वक मुझे मारने के लिए मेरी और दोड़े आ रहे थे वे ही भगवान श्री कृष्ण जो ऐसा करते हुए भी मेरे प्रती अनुग्रह और भक्त वत्सलता से परिपूर्ण थे मेरी एक मात्र गति हों आश्रय हों अर्जुन के रत की रक्षा में सावधान जिन श महाभारत युद्ध में मरने वाले वीर जिनकी इस छविका दर्शन करते रहने के कारण सारूप्य मोक्ष को प्राप्थ हो गए उन्ही पार्थ सार्थी भगवान श्री कृष्ण में मुझे मरना सन्न की परम प्रिती हो जिनकी लटकीली सुन्दर चाल हाव भाव युक्त चेश्टाएं मधुर मुस्कान और प्रेम भरी चितवन से अत्यंत सम्मानित गोपियां रास लीला में उनके अंतरधान हो जाने पर प्रेमोन माद से मतवाली होकर जिनकी लीलाओं का अनुकरण करके तन्मय हो गई थी उन्ही भगवान श्री कृष्ण में मेरा परम प्रेम हो जिस समय उधिष्चिर का राज सूय यग्य हो रहा था मुनियों और बड़े बड़े राजाओं से भरी हुई सभा में सबसे पहले सबकी और से इन्ही सबके दर्शनी भगवान श्री कृष्ण की मेरी आँखों के सामने पूजा हुई थी वे ही सबके आत्मा प्रभु आ श्री कृष्ण अपने ही द्वारा रचित अनेक शरीर धारियों के हृदय में अनेक रूप से जान पड़ते हैं वास्तव में तो वे एक और सबके हृदय में विराजमान हैं ही उन्ही इन भगवान श्री कृष्ण को मैं भेद भ्रह्म से रहित होकर प्राप्त हो गया उनके प्राण महीं विलीन हो गए और वे शान्त हो गए उन्हें अनंत ब्रह्म में लीन जानकर सब लोग वैसे ही चुप हो गए जैसे दिन के बीत जाने पर पक्षियों का कलरव शान्त हो जाता है उस समय देवता और मनुष्य नगारे बजाने लगे साधु सुभाव के र देश्ट क्रिया कराई और कुछ समय के लिए वे शोक मगन हो गए उस समय मुनियों ने बड़े आनंद से भगवान श्री कृष्ण की उनके रहस्य में नाम ले लेकर इस्तुति की इसके पश्चात अपने हृदयों को श्री कृष्ण में बना कर वे अपने अपने आश्रमो को लोड गए तदनंतर भगवान श्री कृष्ण के साथ युधिष्टिर हस्तिनापूर चले आये और उन्होंने वहां अपने चाचा ध्रितराष्ट्र और तपस्विनी गांधारी को धाड़स बंधाया फिर ध्रितराष्ट्र की आज्यां और भगवान श्री कृष्ण की अनुमति से समर्थ राजा युधिष्टिर अपने वंश परंपरागत सामराज्य का धर्म पूर्वक शासन करने लगे